महिंद्रा एक्सुवी 5 00 काफी पार इसे रस्ते में डेश्ट होते वे देखा जा चुका है अभी तक गाड़ी को इंडिया के मार्केट में लॉंच हो जाना चाहिए ये ने जनेरेशन मोडल को अभी तक लॉंच नहीं किया गया है आज हम इस वीडियो में बात करेंगे गाड आज तक देखते रहे हैं महिंद्रा एक्सुवी 5 00 सेवन सीटर के सेग्मेंट में काफी जाना वाना गाड़ी और काफी बेहतरिन सेल्स भी लेता है बात करें इसकी 2021 मोडल की यानि कि इसी साल ये कंप्लिटली ने जनेरेशन मोडल पे आने वाला है गाड़ी में कई सारे ने फीचर आने वाले हैं गाड़ी के लुक्स एक्स्टेडियर की बात करें इंटेडियर की बात करें काफी प्रीमियू होने वाले हैं गाड़ी को काफी बार टेस्ट होते हुए भी रस्ते पे देखा जा चुका है लेकिन अभी तक गाड़ी इंडिय में launch कर दिया जाएगा गाड़ी में कई सारे चीजे changes होने वाला है काफी exciting होने वाला है पहले बात कर लेते looks के ओपर क्या change होने वाले looks के ओपर completely ने build quality ऊपर ने design ऊपर ने body structure को ऊपर गाड़ी बनने वाला है गाड़ी के front look के बात करें काफी बड़ा और match look front आपको मिलने वाला है उसके साथ साथ आपको मिलेगा LED hell lamps जिसके साथ साथ ही आपको LED DRLs attached रहेगा जो कि दिखने में थोड़ा अलग और ने design लग रहा है side profile की बात करें third row पे glass रिया काफी अच्छा कासा मिल जा रहा है diamond cut alloy wheels मिल रहा है LED tail lamp मिल रहा है गाड़ी में उपर आपको बड़ा सा sunroof है मिलने वाला है और बात करें सबसे बड़ा changes यहां पे हुआ है गाड़ी की interior पे गाड़ी की interior काफी spacious है third row पे आपको जहां पे अच्छा कासा leg room नहीं मिलता था अब वहां पे आपको अच्छा कासा space मिल जाएगा उसके साथ साथ आपको गाड़ी में कई सारे changes तो किया गया है काफी premium बना दिया गया है गाड़ी में हाला कि मैं आपको बताओ Mercedes GLA जैसे आपको यहां में फ्रील आने वाला है जैसे की premium गाड़ियों में आप देखते हैं एक बड़ा सा touch screen हो यह कुछ उसी तरह कुछ यहां पे मिलने वाला है एक बड़ा सा touch screen जिसमें आपको instrument cluster के साथ GLA में देखेंगे आगे हाला कि A class अभी जो Mercedes का launch हुआ उसमें आप देख सकते हैं उसी तरह कुछ premium आपको फिल आने वाला है और उसी तरह कुछ आपको मीड में controller मिलेगा एक टस्कीन टाइप का जैसे कि आप Mercedes में देखते हैं आपको screen में सारे चीज़ों को control करने के लिए उसी तरह कुछ आपको भी यहाँ पर मिलने वाला है फीचर्स की ओवराली बात करें यहाँ पर dual zone climate control यानि की dual zone AC का option आपको मिल जाएगा auto foldable ORAMS आपको मिल जाएगा plus exterior door handles मिल जाएगा big panoramic sunroof आपको गाड़ी में मिलने ही वाला है यह गाड़ी की interior core loop को काफ़ी enhance करने वाला है उसके साथ साथ काफ़ी area और काफ़ी बड़ा feel आपको होने वाला है 360 degree काड़ी में आपको camera मिल सकता है all digital instrument cluster जब भी मैं आपको बता चुका हूं काफ़ी बड़ा आपको test screen जैसा मिलने वाला है और उसी मही side में आपको steering के आगे instrument cluster मिल जाएगा गाड़ी में ambient lighting का options भी top and variant में मिल जाएगा और टस्किन भी side फे रहेगा जो की instrument cluster की left side में आपको टस्किन आपको front में steering के आगे instrument cluster ओपर बड़ा screen को ओपर आपको मिल जाएगा आपको connected car का technology मिल जाएगा कई सारे features की गाड़ी को आपको mobile से ही operate कर सकते है power front seat आपको मिल जाएगा यानि कि electrically adjust front seats आपको मिल जाएगा multiple driving modes आपको गाड़ी में मिलने वाला है heated ORVMs मिल जाएगा यानि कि बारिस के मौसम में कोई अब दिक्कत नहीं होगा आपको electrically operate tailgate आपको मिल जाएगा dual LED projector head lamp गाड़ी में मिल जाएगा LED DRL के साथ गाड़ी में LED tail lamp भी मिल जाएगा electric parking brake आपको गाड़ी में मिल जाएगा गाड़ी में आपको front parking sensors मिल जाएगा safety features में आ रहे safety की बात करी रहे हैं तो यहाँ पे top and barrel में 7 airbags तक मिल जाकता है गाड़ी में safety में कई सारे premium safety features मिलने वाले हैं अगर बात करें गाड़ी की safety की features की तो यहाँ पे level 1 autonomous driving model आपको मिलने वाल है autonomous emergency braking system यहाँ पे आपको मिलने वाल है उसका साथ parallel park assist आपको गाड़ी में आपको मिल जाएगा adaptive cruise control आपको गाड़ी में मिल जाएगा forward collision waving जैसे और कई सारे आपको काफी premium safety features गाड़ी में मिलने वाल है अगर बात करें engine की तो गाड़ी में आप नेया 2.2 liter diesel engine मिलने वाला है 178 bhp power के साथ 380 newton meter आपको यहाँ पे torque मिल जाएगा 6 pin manual transmission और automatic option के साथ गाड़ी मिल जाएगा और यहाँ पे आपको mild hybrid का technology भी मिल सकता है इस engine में आपको 16 kmpl का mileage भी मिल जाएगा और इस engine में top and mirand में आपको 4x4 का option भी मिलने वाला है जोगी काफी बहितरीन है अगर बात करें इसमें आपको petrol का option भी इस साल दिया देने वाला है महींद्रा जिहां जिसमें आपको 2 liter का petrol engine मिल जाएगा यहाँ पे आपको 187 bhp का power 380 newton meter का torque मिल जाएगा जिसमें आपको 6 speed manual transmission के साथ गाड़ी में automatic option भी मिल जाएगा यहाँ पे आपको 13 kmp का mileage भी मिल सकता है यहाँ पे आपको mild hybrid technology भी देखने को मिल जाएगा दोनों में आपको petrol और diesel में mild hybrid का option दे दिया जाएगा गाड़ी काफी बहित्रिन होने वाला है हाला कि मुझे गाड़ी की interior काफी aggressive लग रहा है और यह गाड़ी काफी खतरनक होने वाला है मुझे लगता है सफारी जो अभी लॉंच हुआ टाड़ा के तरफ से यह सफारी का killer आ रहा है महिंद्रा एक्सवी 5 007 सिटर्न मॉडल और बात करें इसके launching की मैं आपको बता चुकाओ expected launching की बात करें यह में और जून के महिने में यानि कि अगले 2-3 महिनों में गाड़ी को इंडिया के market में launch किया जा सकता है यहां इसी साली गाड़ी आ जाएगा अगर बात करें expected price की बारे में तो यहां पर price थोड़ी कम से हो सकता है और यह टॉपएंट में 21 लाग तक भी जा सकता है क्योंकि गाड़ी में कई सारे features आपको premium features मिलने वाला है तो यह था ओवरली महिंद्र एक सब्सक्राइब के बारे में आपको क्या लग रहा है गाड़ी में क्या-क्या features आपको बहतरी लग रहा है प्लीज मुझे कोमेंट सेक्स में बता है यह और एससे नेने वीडियो देखना चाहते है ओटो मुबाइल स्कूपर प्लीज हमाज चाल को सस्क्राइब कलीजे मिलता है एसे कसे ने वीडियो के साथ स्टिल दें ठेक्यार बीसर बबाई